ABP News की खबर का एक बार फिर असर हुआ है सोशल मीडिया की ताकत से आज हर कोई वाकिफ है सोशल मीडिया से बड़े-बड़े पैसले हो जाते है कश्मीर की 6 साल की बच्ची ने सोशल मीडिया पर P.A. मोधी से अपील की नमस्ते भारत में हमने आपको पूरी खबर दिखाई और सबसे पहले दिखाई तो अब जम्मू कश्मीर में बच्चों की शिक्षा पर नीती ही बदल गई रिपोर्ट देखे जमस सुबा उसके दब 10 बज़े मुझे 2 बज़े तक हो थी एक लास इतना जादा काम रखते है बड़ो मच्चों को जो थे 7, 6, 10 चोटपा चुको इतना काम क्यों रखते हैं मोधी साथ ओनलाइन जादा पढ़ाई से परेशान इस कश्मीरी बच्ची का पीए मोधी से शिकायक करने का विडियो तीन मिन पहले वाइरल हुआ और ऐसा वाइरल हुआ कि सूबे की शिक्षा को लेकर नई गाइडलाइन्स जावी हो गई बच्ची के विडियो पर सोमार को ही जम्मो कश्मीर के उपरा जिपाल ने प्रतिक्रिया देते हैं वोई कहा था कि बच्चों पर पढ़ाई का बोज ना पढ़े मंगलवार को बच्चों को लेकर जारी नई गाइडलाइन्स के मतावे प्री प्राइमरी के लिए 30 मिनट और प्राइमरी के लिए 90 मिनट से ज़्यादा पढ़ाई नहीं की जाएगी साथ ही क्लास एट तक के बच्चों के लिए भी 30 से 45 मिनट के दो सेशन से ज़्यादा नहीं करने का नियम बनाया गया है सोशल मीडिया की ताकत से बेखबर इस प्यारी बच्ची को शायद अभी एहसास ना हो लेकित उसके एक विडियो ने पूरे राज में ऑनलाइन पढ़ाई के नियम बदल दिये है कर दो कर दो दो कर दो